टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आज पहला मैच था और पहले मैच में ही बहुत बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। एक नामीबिया की टीम ने एशिया कप चैंपियन श्रीलंका को हरा दिया है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पहले मैच में ही बहुत बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। क्वालिफाइंग स्टेज के पहले मैच में नामीबिया ने श्रीलंका को पचपन रनों से हरा दिया है। श्रीलंका को यहाँ पर कुल एक सौ चौंसठ रनों का टारगेट चेज करने का मिला था, वे उसमें भी फेल साबित हुई। श्रीलंका की शुरुआत भी नामीबिया की तरह खराब ही रही। यहाँ श्रीलंका ने सिर्फ चार ओवर के भीतर 21 रन के स्कोर पर अपने तीन विकेट गंवा दिए। इसके बाद श्रीलंका मैच में कभी वापसी ही नहीं कर पाया। उसके सिर्फ चार बल्लेबाज ही ढाई का आंकड़ा पार कर पाए। श्रीलंका की ओर से सबसे ज़्यादा रन कप्तान दसुन सनाका ने बनाए, उन्होंने उनतीस रन की पारी खेली। लेकिन नामीबिया द्वारा बनाए गए एक सौ चौंसठ रनों के टारगेट को पाने में यह काफ़ी नहीं रहा। नामीबिया की ओर से इस मैच में डेविड वीस, बर्नार्ड, बेन और जेन ने दो दो विकेट लिए। नामीबिया ने अंत में इस मैच को पचपन रनों से जीत लिया और एशिया कप की चैंपियन टीम श्रीलंका को मात दे दी।